वीदिए गरेंगे च्रज मृण और चैंकुह करएंगे बॉराइब कैसे मेजर करते हैं और पहले कैसे मोशन घुंफियो सुस्वाइब करनेorn के घृदिए दौफ की कहम तेके हैं ऐसन वारों में स। यहाज़ां की दिएफिव present पाटे पर समस्कों पढ़ते हैं देवाद जनरल डिसकुर्शन अमंग दा चिल्डन इंपहेली अन बूजो उनकी क्लास में डिसकुर्शन हो रहा होता है कि इसमर विकेशन में बच्चे कहां कहां गूमने गए अब कुछ बच्चे ऐसे थे जो अपने गाउं गया जहां के वह हैं प्रेंसे गया बच्चा तरहा के खेंग एक एसा बच्चा था जो कि एरॉप्ले कर राथा और कुछ ए और बच्चे जिन्होंने अपने holiday fishing trip पे जाकर अपने अंकल के बोट पे spend करा the teacher then asked them to read newspaper articles that mention about small wheel vehicles that move on on the soil of Mars and conduct experiment these vehicles were taken by spacecraft all the way to Mars अब टीचर ने फिर उने बच्चों को newspaper के एक article के बारे में पढ़ने के लिए बोला जिसमें की mention किया गया था कि कैसे एक छोटा सा जो वहिकल है मास पे गया है वहाँ के experiment के तोर पे वहाँ पे गया है spacecraft के थरोड उसी दोरान पहेली had been reading stories about ancient India and wanted to know how people traveled from one place to another in earlier times उसे बीच में पहेली का करती है एक story बढ़ती है जिसमें वह दिखती है कि पहले लोग कैसे ट्रावल करते थे इंडिया में ancient time पे एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए तो अब हम आगे पढ़ते हैं the story of transport अब हम इसमें थोड़ा पीछे के story पढ़ेंगे कि पहले कैसे start हुआ transport पहले कैसे use करते थे लोग long ago people did not have any means of transport they used to move only on foot and carry goods on their back later on they begin to use animal for transportation पहले ऐसा कुछ नहीं था ट्रांसपोर्ट का सब अपने पैरों से चलते थे और अपने पीट पे ही जो भी चीज़े होती थी वह अपने पीट पर रखके फिर हो चलते थे बट कुछ समय बाद वह एनिमल्स को use करने लगे transportation के लिए for transport through water road boat were used from ancient time transport के लिए जो water through water हम कैसे use करते थे बोट को ठीक है बोट के थुरू लोग जाते थे इधर से उधर to begin with boats were simple rope of boat in which a hollow cavity could be made let a possible learn to put together different pieces of wood and give shapes to the boat पहले क्या होता था पहले सबसे पहले स्टार्ट लोगोंने किया boat से और पहले उन्होंने simple boat बनाया दैर उसमें modify करा उसके shape में these shapes imitates the shapes of animal livings in water recall our discussion of this streamline shape of fish in chapter 5 and 6 अब बोट को कैसे shape दिया गया उसको streamline shape दिया गया जैसे कि पानी में जो भी livings रहते हैं उनको देख देख के बोट का shape दिया गया और बोट का जो shape बनाया गया इसे कि पानी में इसे को दिया और इसे को दियार में रखते हुए बोट का भी shape इसी तरह बनाया गया था invention of the wheel made a great change of mode of transport the design of the wheel was improved over thousands of years animal were used to pull carts and sorry that move on wheels उसके बाद wheels का invention हुआ जो कि बहुत change लाया transport की मोर्स में और speed भी हो गया transport पहले time लगता था लोग को इधर सुदर जाने में उसके बाद क्या हो गया improvement आ गई जैसे वील का invention हुआ उसके बाद animal का यूज करने लगे थे लोग अनिमल को आगे रहता था पीछे वील का जो भी बना होता था काट उसको animal खीषता था और ऐसे speed बढ़ गए थी हमारी transportation की और इस ते हम बहुत बहुत चीजे भी एक जगह से दूसरे जगह ले जाने लगे थे until the beginning of the 19th century people still dependent on the animals okay boards and shapes to transport them from place to place the invention of streamlight engine sorry steam engine led to the development of new means of transport अब जब तक 19th century का 90th century की beginning तक people depend थे animals पे ठीके और पानी के थुरू हो जाते थे बोर्स पे दो मेजर हमारा transportation था उस वक्त के लिए उसके बाद क्या होगा कुछ समय बाद steam engine का invention हो और इसके बाद बहुत जादा ही development हो गई क्योंकि लोग अब बहुत दूर दू जाने लगे और बहुत बहुत चीजे लेकर जाने लगे और ट्रैवलिंग बहुत इजी हो गया था ठीक है और असान हो गया था और सेफ भी हो गया था रेल वर मेट फोर स्टीम इंजिन ड्रेविन कैरेज इस एन वैगोंस लेटर कैम अब बाद में यह सब जो रेल रोड यह बाद भी नने का इन्वैंशन हुआ आगा हम पड़ते हिं ऑत्रों मबाइल सच अ मोर्टर पार्ट तों ऑ के बत्ट बात के इस वा रहा हूँ मूतर कार्स बश्यस्ट का अधन श्या रह जोड लिए अर्ली यूर्स ऑफ 19th century, saw the development of aeroplane, उसके बाद बहुत सारे धीर धीर development हुए, हमारा कार आ गया, truck आ गया, busses आ गया, उसके बाद then, जो water पर ट्रांसपोर्ट होता हुथ, fish, sorry, ships, boats, यह भी motorized हो गया, जैसे कि इनकी speed बढ़ गई, capacity भी इनकी बढ़ गई, then 90th century में क्या हुआ, हुआ, aeroplane का development हुआ, 90s में हमारा aeroplane, aeroplane का development हुआ, the word letter improved to carry passenger and goods, उसके बाद passengers और goods को carry करने में भी बहुत improvement हुए, जिससे कि उनकी जो capacity हो बढ़ा सके, electric trains, monorails, supersonic aeroplane and spacecraft were some of the contribution of 20th century, और 20th century में और भी जाद़ डिवलप्मेंट हुए, ठीक है, supersonic aeroplane की electric trains की, monorails की, spacecraft की, figure आप 7.1 में देख सकते हैं, यहाँ पर है हमारा 7.1, यह पहले जबाने का ऐसा कार्ट था, उसके बाद यह bicycle, फिर buses, trains, यह सब ऐसे से बनने लगे, यहाँ पर figure में देसे हमारा दिखा गया है, कुछ different type के, transport के modes, जो कि अभी हमने देख लिए, अब आप, यह नि आदए, आप अरली मोर्स और र्हंसरे, यह अन दूझ संटे अ मौज, देखते हैं, कौन सा वैं यूज नहीं होता, जो पहले होता था, आप पर ऑपर देख रहें, बुल कार देखों, यह अभी गाहं में अभी हमारा थी होता है, इसमे और और टोटली इसमें से कुछ भी नहीं है हम होर स्लाइडिंग कह सकते हैं कि यूज नहीं होता है बहुत पहले यूज होता था पर यह जो आप देखे रहे हो ना बोलकाड यह अभी भी अपने कुछ होम डाउंस में देखा होगा इस पर लोग चीज़े लेकर जाते हैं और यह बहुत कम यूज होता है अब यू भी deer ठाव्स के बाटा ही रहा है इस लेकर तकया की इसे लता है 15 Hoje को अबजमें कहाऊ purchase something it is possible for you to walk to the market how will you know the answer of this question यहाप पर हमें कैसे पता चलता है कि हमने कितना दूर तो ट्रायोल कर लिया हमें कैसे पता चलता है कि हमें कितना चलना जरूरी है अपने जिससे कि हमें कैसे पता चलता है अपना पाएड़ी यह बहुत इंप्सक्राइब कि कितना दूर हमें ट्रावल करना है जिससे कि हम यह आइडिया लगा सके कि उस जगा पर पहुंचने के लिए हमें कौन से वहिकल की जरूत है हम पैदल चले जाएंगे अगर पास है तो हम उससे पैदल चले जाएंगे वहाँ पर अगर बहुत दूर है तो हमें एक बस के जरूत पड़ेगी क्योंकि हम उतना रूर ट्रैवल पैदलिंगर जा अगर से प्लैनेट के पार था हमएं स्पेसक्राप्ट के बुसक्राब्स उपनेते पास और हम चोटे वहिकल के अपने डेस्टिनिशन पर पहुँचने के लिए सम्टाइम लेटर अब्जेक्ट फूस लेंथ और विट वी नीड तो नौ इन पहली और बूजू इन बूजू स्क्लास्रूम दे और लाज डेस्क विच आप टूब आप टू स्टुडेंस पहली और बूजू शेर वन डेस्क अब क्या होता है हमें बहुत सरे ऐसे चीज़ें जिसका लेंथ और जिसके लंबाईया चुड़ाई लेंथ विर्थ हमें जाना बहुत ही जुरूरी होता है अब यहां पर एक्साम्पल दिया गया है पहली इन भूजू का जो की दो करेक्टर से हमारे बुक के थुरू आपक जादा बड़ा जादा पार्ट यूज करते हैं दूसरा वाला कम यूज करता है ठीक है और आप सब के साथ भी होता होगा कुछ लोग जादा डैस्क यूज कर लेते हैं कुछ लोग जादा अपना फैला के बढ़ते हैं वन और टीचर सजेशन एडे डिशाइड तो मेंजर सब्सक्राइड नहीं हो जब बच्चे गए टीचर के पास कंप्रेंड करने हैं तो टीचर ने उनको कहा कैसा करो तुम लोग डैस का मेजर कर लो और हाफ अबाट लो इससे पाइड नहीं हो बोथ बहीं बुजो और वेरी फॉन प्लेंग गिल्ली डंटा विद दियर फ्रें अब फिजर आप सेंट पॉट्टी में देख सकते हैं हम इस फिर में देखते हैं कि अब यह दुनक बच्चे गहां गरते हैं इस मेजर करने के लिए अब इस तरह गिल्ली डंटा से मेजर करते हैं डेक्स की लंबाई को देक्स seems to be having a length equal to the two two dunda length and two length of gully अब डेस्क की जो length है दो गिल्ली और दो डंडे की बराबर होती है drawing a line in the middle of the desk leave each of them happy with the half of the desk अब वह देखते हैं कि अच्छा आप दोनों equal size में बट गया अब दोनों खोश जाते है कि हम दोनों का equal equal मिल गया है length equal to the dunda and a gully in length दोनों को क्या मिला है एक गिल्ली और एक डंडा और जैसे क्या पिक्चर पर देख पा रहे हैं after a few days the mark line get whipped out dojo dojo now has a new set of gully and dunda and as he lost his old one here is how the length of the desk seems to a major अब क्या होगा है यहां पर दूसरा लेंट देख सकते हो 7.3 में देख सकते हो में देख सकते हो पर दूसरा वाला दो डंडा और एक ही गिली हो रहा है, ऐसे क्यों? क्योंकि जो डंडे का जो लेंद होती है, वो बढ़ा होता है, क्योंकि वो दूसरा है, पहले वाला दूसरा होता है अब क्या होता है, जब आपने पहले देखा कि पहले जो डंडा थे एक गिली एक डंडा हाफ मतब दो गिली और दो डंडा था अब क्या था, दो डंडा आप जो लेंद है दो डंडा और वन गिली का हो गया है, थोड़ी ते जगह है वो बढ़ जाती, अब क्या? अब क्या? अब क्या बोलोगे कैसे पहले और बोलोगे किस तरह उनको लेंद मैसे ज़ने चेंडेक्स की? क्या आप या फिर कुछ और देंगे उनको लेंद करने के लिए अब क्या वगयरा? क्या आपको लगता है यह भी सेम प्रावल्म की रिएट करेगा हाँ बलकुल क्योंकि जो सबकी जो अपने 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 लेंथ वो डिफेंट होती है यह भी सब्सक्राव जो अपने लेंथ इसे क्या कर सकते हैं अप यहां पर देखो पिर्चर 7.4 में उन्होंने क्या कर रहा है एक स्ट्रिंग के लेंथ से मेजर करने के गोशिश कर रहा है वो लेंथ को ठीक है अब आगे परते हैं, अब आगे परते हैं, अब श्रिंग से वो मेजर करने के कोशिश कर रहा है यहां पर बूजो और उसको मार्क कर रहा है ऐसे 1 बाइ 4, 1 बाइ 2, 1 बाइ 2, 1 बाइ 8 string length now perhaps Paheli and Bujo can measure the exact length of the desk using the string you would say that they would use the scale in their geometric box and solve their problem आप यह भी कह सकते हो आप Paheli and Bujo को कि तुम अपने geometric box से अपना ruler निकालो scale निकालो और आप उसे भी major कर सकते हो yes of course Bujo has been a reading about the way people used to measure distance और Bujo क्या करा था पढ़ आथा कि कैसे पहले को लोग major करते थे distance को before such standard scale were made and he has been trying to follow different method of measuring distance पहले scale बनने से पहले लोग भी इसे तरह major करते थे और उनको भी ऐसे difficulties आती थी क्योंकि जिससे भी major करते थे वो अलग अलग जगा पे vary करता था वो सब जगा सेम नहीं होता था तो इस तरह उनको बहुत सारे problems आती थी distance को measure करने में और वो accurate भी नहीं होता था अब इसी तरह बहुत सारे questions आते हैं जिसमें हमें लेंड्स या पर इसके distance या चाहता है आप जगाते हो एक अमें करते पके पास कितना है आपके बाजू किथे पुरी हाइट नी चाहिए है इसे पर फ्रफेक्लिया कोई भी कपड़ा वह शिल सके आपके लिए ठीक हैं या फिर वह एक ही मिजर रखे और सबका सेम से लिए तो सबको तो डिफिर्ट डिफिर्ट आएगा ना ठीक है इसी तरह कापेंटर भी है वो भी मिजर करता है हाइट को वेड को एक कबड बनाने के लिए कि जिससे उसको पता चल सके कितनी लकडी की जरूरत है या फिर दूर बनाने के लिए उसको कितनी लकडी की जरूरत है तो हम बीना मीजर करके हम नहीं पता कर सकते हैं दा फार्मर नीड तो नो दा लेंड और अंब्रेट ऑफ दे एरिया विस लेंड तो नो हमाच सीरी कें सो और हमाच वाटर उड़ बी नीड़ फो इस क्रोप इस तरह फार्मर को भी लेंड की जरूरत होती है लेंड की जरूरत होती है अपने लेंड की जिसी कि वह उसको पता चल सके कितनी सीट की जरूरत है और कितनी पानी की जरूरत है उस फिल्ड में सब्कोर्स यू आर आस्क हाव टॉल यू आर यू वांट तो टेल दा लेंड अफ एस ट्रेट बहुत कि आपके पीजल अपर से लिखे आपके फीट तक और हमें रूम कितना बड़ा है हमार डैस कितना चोड़ा है दिल्ली से लखनों कितनी दूर है इस चीजे मून से अर्थ कितनी दूर है सब चीजे हम मेधर करते हैं ठीक है भाल इसोटन है वन तिंगे थे और जिस दिसंगे जितनी भी चीज अभी समय कोशन मैं पूछा मैं इएक चीज काम वह सब डिस टेंस के बारे में पूछ रहे हैं कि दो प्लेसे के बीच मिलें इस दूपलेसे की बीच में कितना इस वें चोटा और लाइक टीबल का और हो सकता हो इतना बड़ा हो जैसे जम्मोगन करने कमारी का लेसे दू अप्यू मेजरमेंट तो सी वर एक्टिवीटी दिये ठीक है अब हमें एक्टिवीटी यूजिंग हमने फूट का यूज करके एक्टिवीटी करेंगे जिसमा अब इसमें हम क्या करेंगे अपने फूट का देखो नेवमें अपना फूट का अपने पैर से चल चलके हम यह मेजर करेंगे कि कितना कौन सपोज एक बच्चा है वह उसके टैन कदम मुझ चलता है दस फूट चलता है उसके चड़ाई पूरी कवर हो जाती है और पंदर अब दूसरा बच्चा चलेगा तो यही उसका फूट स्टैप होगा वह डिफरेंट होगा मेभी उसका पैर चूटा है जिसका पैर चूटा है उसके पंदरा जगा 16 फूस्टेव होंगे 17 हो सकते हैं तो यह इस तरह मैजर करता है मैं तब उसका वेरी करता है ठीकिक एक एक एक्टिविटी टू है जो कि मैं आपको नहीं बता रही है मतलब लाइन बैल नहीं पढ़े मैं आपका समझा देती है एक्टिविटी टू में भी इस तरह फिंगर देख रहे हो 7.5 में पिक्चर देख रहे हैं कि हैंस्पैन मतलब पुरा हाथ की मदद से वह तेबल को ऐसे म करता है अगर आप करते हो तो आपका में भी आप अपने रूम में करके देखेंगे जिस इसलिए तो आप जहां बैटे हो अपने तेबल हो चोटा हो उसका अलग आएगा तो यह थोड़ा बहूड आता है ठीक है तो यह बीक तरीका है मेजर करने का जो कि इससे आप मतलब करेक्ट मेजरमेंट नहीं बता सकते यह तो यू में find that you need string length equal to your hand span and then fraction of this string length to mark the measurement आप भी देख सकते हो किस तरह आप ऐसे मेजर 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 कर रहे हैं जैसे आपनी ऐसे मेजर कर रहा था पहले अब यहां पर दी हमने measurement पर क्या unknown quality अब यहां पर हम देखते हैं measurement with the width of the table number of the handspan लिखना है who measure that width of the table और यहां तो कौन से बच्चे ने यहां पर कर रहा है यह भी आप activity अपनी class में कर सकते हैं जिसमें ऐसा आप बना सकते हैं यह इसको फिल कर सकते हैं अपने बुक्स में अपने फ्रेंड्स का आप तीन चार बच्चे ले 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 अचार बच्चे अलगे अपने टेबल को मापे यही टेबल को मिंस और उसके बाद यहां पर लिखे किसका कितना हैंस प होता है उसको हम unit कहते है the result of a measurement is expressed in two parts one part is a number the other part is the until sorry unit of the measurement for example if activity one the length of the room of the farm to be 12 length of your foot then 12 is number and foot length is a unit selected for the measurement अब हम कोई भी चीज़ का measurement करते है हम unit के इस्तमाल करते है unit क्या होता है हो हर जग सीम होता है जिसे हमें पादा चलता है अच्छा हमने इसमें इसको measure किया है हमने कैसे measure किया है तो हमें अगर हमने हमने activity फॉर्स में देखा कि हमने measure किया है food strap से अगर हम लिखते हैं ठीक है हमने classroom का measure कि 12 तो 12 क्या अब किसको अगर कोई पूछे गाट्वेल तो हमने पता ही नहीं किया है इसलिए हम यूनिट करते हैं हम 12 footstep अगर footstep का use करके हमने measure किया है 12 footstep अगर हम कुछ और use करके करते हैं sorry hand step करके करते हैं तो 12 hands span तो यह unit इस तरह हमें help करता है जिसे में पता चलता है कि measurement किसमें हुआ है now study all the measurements recorded in table 7.1 जितने भी measurement हुए है 12.7 बन में recorded है यह आप ऐसे इसमें आप इसको फिल करेंगे अब इसमें क्या हुआ है 7.2 में भी all are the measurement for the room using everybody's foot equal और everybody's measurement by hand span of with and table equal perhaps the result could be different जैसे मैंने आपने बताया मैंने आपको बताया कि सबके जो hand span है तो different होते हैं तो क्या लगता है सबका सब जो भी measurement करेंगा singular होगा नहीं वह vary करेगा अलग-अलग होगा तो और नहीं हमारे हैं पैर सबकी सेम होते हैं नहीं हमारे footstep सेम होते हैं ठीक है तो यह slightly different होगा for all students therefore when you tell your measurement using your handspan or length of food as unit to other they will not be able to understand how big the actual length is unless they know the length of your handspan or food अगर आप किसे को बोलोगे कि हम मैंने इसका measurement कर लिया है मैंने नहीं पता तो उसको सबसे पहले आपका handspan का measurement भी चाहिए होगा तैन वो measure कर पाएगा इसके length तो यह थोड़ा सा critical और थोड़ा सा difficult हो जाता है कि we see therefore this some hand standard unit of measurement are needed इसलिए हमें standard unit चाहिए होता है जो सब के लिए similar हो किसे एक के लिए अलग ना हो that do not change from person to person जो चेंज ना हो person to person या place to place उसको standard कहते हैं ऐसे पहले पहले जमाने में ऐसे बहुत सारे problems आती थी कि वह measure सही से नहीं कर पाते थे को श्ट्रिंग का यूज करता था कोई ऐसा handspan का यूज करता था और यह vary करता था person to person किसी ने मुला मैंन रतना सब्सक्राइब कोई दूसरा करता है तो इसकी अलग लेंथ आ रही होती थी और इससे नहीं बहुती प्रॉल्म करेट होती थी confusion होता था इसलिए लोगों ने इसका solution निकाला और standard units बनाया जो की similar हो और किसी के कोई परशानी नहीं 7.4 standard unit of measurement in ancient time the length of a foot a width of a finger and distance of step were commonly used as a different unit of measurement जैसे मिनम ने आपको बताया the people of the Indus Valley civilization must have used very good measurements of land because we see evidence in exavacations of perfectly geometrical construction पहले भी ऐसे यूज होता था कोई अपने length यूज करता था कोई finger यूज करता था ठीक है पर वहाँ पे कोई उस वक्त यूनिट नहीं था उसके बाद इंडरस वैली है आप इसको इसको में बढ़ेंगे इंडरस वैली शैविलाइजेशन में मेजर्मेंट इस्तमाल होने लगा यूनिट इस्तमाल होने लगी महाँ पर इसका इंवेंशन हुआ और वहाँ पर आपने इसके जो एविदेंस है वहाँ पर फ्रफेक्ली जिमेट्रीक कंस्रॉक्शन है आप उससे समझ सकते हैं इसके बार में आप यह आपको थोड़ा सा भ US prime इसके और ऑइसकर अभी में आपको के अधर बेल्न की पियाइट के लिए क्यार्विक चाशाँ करने सुनुट उसके आपकर ऑन जे से लिए हुग्छें लेड़ा के बार चाहिंगे61ि में वर्यक्यों आपकर फोड़ा का सफ्रॉक्रीड उस सीखना हो लिए 121 त pagता of cloth by the distance between and of the outstretched arm and their chin a cloth का भी कैसे वो करते थे अपने आम से लेकर अपने चिन तक वो इस्तिमाल करते थे अपने इसको मम्यों को भी करते हो जब साड़ी को मेजर करते हैं वो भी कभी कि यह से यूज करते हैं अपना आम से लेकर अपने चिन तक कि हां यह एक मीटर हो गया ऐसे दै रोमंस मेजरे विध यह locomo Eddie एंवांर से स्टैपस और मेजर खाते थे तो दुनिया में डिपर डिफर्ट डिफर्ट अडिफर्ट तरीके 2013 dollars कि तर्माल की जाते थे मेजरमंट के लिए इनिए ऐसेंडिया इन्डिया अभी आपने देखा होगा जो समीन आपको बताया बीभी चुछ कुछ जगह छोटे मुटी लैंड को यूज करने के लिए मेजर करने के लिए हम ऐसे कॉमनली नाप लेते हैं बॉड़ी पार्ट को हम आप लेते हैं अब यह इंधे क्यों होता है कि इससे बाडिवार्ट के यह उता है अपने देखा होगा आपका हाथ में भी एक्जर्ट्ली सेम नहीं होगा थोड़ा बॉड़ा इससे बाते मिजर्मिंट निहीं होगा तो यह गयर्स बार्ट कर सकता है है। प्राब्øमोग सब्सक्राइब करसकते हैं आइह बढ़ते हैं offers कैल सैंटिमेलłem heap है have caused confusion and measurement in 1790 तक बहुत confusion ओता था मेजर में मेING gefेज्टा उनिट of measurement कम उसके बत्प्रेंच नहीं करा ता एक स्तेंडर unit create करा था बनाया था जिसको metric system कहते थे for the shape of uniformity scientists all over the world have accepted a set of standard unit of measurement this system of unit now use a use is known as the international system of unit SI unit that's a unit of length is a meter a meter scale is known sorry shown in figure 7.6 also shown in 15 centimeters scale in your geometric box अब क्या हुआ scientist ने ये find out कि रहा कि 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 कितनी measurement करने में कितनी issue के लिए टोकता है लोग कैसे कैसे तरीके इस्तमाल करते हैं चीजों को measure करने के लिए इसलिए उन्होंने इसका एक solution निकाला कि सबको परशानी ना हो उन्होंने एक unit निकाला मेजर करने के लिए और extended unit निकाला उसको हम कहते हैं international system of unit यहां ऐसा unit ओके और length को measure करने के लिए length को मेजर में मेजर करते हैं हर जो करते हैं हर चीज को मेजर करने के लिए different different हम यूनित भी समाल करते हैं तो आगे पढ़ेंगे तो length का जो measurement करते हम उसका यूनित ऐसा यूनित है मीटर आप आपने 50 cm का आपने अपने scale भी देखा होगा आपके जिमेटरी बॉक्स में पार्ट फर्स्ट को finish करते हूं इसका पार्ट सेकेंड भी आएगा जिसमें आगी की chapter को में एक्स्प्रेंग किया गया उसका link आपको description में मिल जाएगा या फिर आप इसको मेरे चैनल के playlist में जाके देख सकते हैं ठीक है इसके question answer इसके keywords सबके link आपको description मिल जाएगा या फिर आप मेरे चैनल के playlist में जाके आप उसको वहां से देख सकते हैं आपके आपके पूली like share and subscribe ने चैनल सेमन पाच शेकें बबबाई